तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज आपकी modern history की अंतिम क्लास फैक्ट बेस्ड है, यानी शायद ये दसवीं क्लास या नौवीं क्लास होगी आपकी, जो कंप्लीट modern history आपके फैक्ट एनसीईआरटी बेस्ड हो चुके हैं। इससे बाहर आपका आएगा भी नहीं। अगर आपने लूसेंट पढ़ी है, ये पढ़ा है, तो आपका modern history क्योंकि सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है जीएस के पोर्शन के अंदर, आपका काम बन जाएगा। ठीक है, दूसरी बात, कल मैंने आपको लास्ट में जो वीडियो दी थी नॉर्मलाइजेशन को लेके, मैंने पहले कहा था, क्योंकि अभी मैं कमेंट वगैरह पढ़ रहा था, सर इसमें ये ये चीज़ें होती हैं, ऐसा होता है। मैंने आपको ये समझाया था कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया क्या है, आखिर ये क्यों होता है। मैंने किसी का सूत्र नहीं बताया, ठीक है, यानी उसमें एग्जैक्टली क्या फॉर्मूला रहता है वो सिर्फ आयोग को पता होगा, उसने किस किस तरीके से किया है। मैंने आपको एक नॉर्मलाइजेशन का अर्थ, उसमें क्या संभावनाएं हैं, क्या हो सकता है, उसको लेके समझाया था। यानी उस वीडियो को देखने के बाद ओवरऑल आप समझ गए होंगे कि जिसका हल्का पेपर आता है अधिक मार्क्स आते हैं और जिसका टफ पेपर आता है कम मार्क्स आते हैं, तो बढ़ जाते हैं मार्क्स, ठीक है। बाकी एक्यूरेसी वगैरह का भी उसमें हो सकता है कि कोई चीज़ें हो, तो आपको इतना नहीं देखना, आपको सिर्फ ये समझना है कि नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, क्योंकि बहुत से लोग ये कहते हैं सर नॉर्मलाइजेशन क्या होता है समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। उसके लिए मैंने आपको सिर्फ समझाया था कि नॉर्मलाइजेशन क्या है, ठीक, वो आपके समझ आया होगा। देखिए, आपको आज जो घर पे काम करना है, हिंदी के अंदर आप व्याकरण की जो एक लंबी सीरीज है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, इन चार चैप्टरों को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। यानी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण जो चार चैप्टर आपके हैं उनको आपने कंप्लीट करना है हिंदी के अंदर। उत्तराखंड के अंदर डिस्ट्रिक्ट सीरीज के आगे के दो जिले आप नेक्स्ट रिवाइज करोगे, यानी जहां तक आप पहुंचे थे उत्तरकाशी वगैरह जो भी पढ़ा था, अब आपको उधम सिंह नगर, नैनीताल और जो भी है आपका उससे नेक्स्ट वो आप लोग कंप्लीट करोगे। साथ ही साथ जीएस आज आपको टोटल modern history मैंने जितनी आठ से दस क्लासेस करा के एक बार रिवाइज कर लेना और ये आपको करना होगा, ठीक है। पटवारी और लेखपाल को लेके जो अगली वीडियो आएगी वो तीस जुलाई को आएगी और वो आपकी स्ट्रेटजी को लेकर अंतिम वीडियो होगी, यानी आपकी प्लानिंग को लेकर अंतिम वीडियो होगी। उसके बाद आपको कैसे आगे बढ़ना है, मेरे साथ क्या क्या करना है, कैसे आगे चलना है, वो आपको मैं सब समझा दूंगा, ठीक है। देखिए, आपने हेडिंग डालना है वायसराय, यानी गवर्नर अठारह सौ छप्पन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक का क्या पोर्शन रहा था वो हमने देखना है, और ये सिर्फ फैक्ट बेस्ड है, इसीलिए मैं आपको इसमें ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, ठीक है। डलहौजी तक हम पहुंचे थे, यहां से आ जाता आपका लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में जो आपके फैक्ट हैं वो क्या क्या हैं, इंपोर्टेंट फैक्ट इससे बनते हैं। पहला, ये अंतिम गवर्नर और प्रथम वायसराय था, क्योंकि यहां से गवर्नर नाम चेंज हो गया था तो इसका नाम अंतिम गवर्नर प्लस प्रथम वायसराय, प्रथम वायसराय कौन था पूछता है तो आपसे तुरंत बता देना लॉर्ड कैनिंग। दूसरा आपको बताना है इसके समय में महत्वपूर्ण विद्रोह अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। यानी अगर आपसे ये पूछता है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसके समय हुआ था, तुरंत बता देना होशियार बच्चों की तरह लॉर्ड कैनिंग के समय, ठीक है। इसी के समय विधवा पुनर्विवाह एक्ट यानी विधवाओं का दोबारा विवाह हो सकता है वो पारित हुआ था, यानी पास हुआ था, जबकि उसको लाया डलहौजी था, ठीक है। तो पारित लिखना। तो अगला क्या लिखोगे, विधवा पुनर्विवाह एक्ट यानी अधिनियम पारित हुआ था, ठीक है। और ये कब हुआ था, ये दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछता है, 1856 में। और इसमें किसकी सहायता से, ईश्वरचंद विद्यासागर की सहायता से हुआ था। लिख लो ब्रैकेट में, ईश्वरचंद विद्यासागर की सहायता से, मैंने आपको पहले पढ़ा चुका हूं, ठीक है। इसके अलावा इसके समय में एक इंडियन हाईकोर्ट एक्ट आया था, जिसके माध्यम से बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में उच्च न्यायालयों की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो क्वेश्चन यही पूछता है वो, तो लिखो इसके समय में Indian high court act H C act लाया गया था, ठीक है। इसके माध्यम से तीन जगह बॉम्बे, कोलकाता और मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी, हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये वाला पॉइंट याद रखना है, Indian high court act Bombay, Kolkata और मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना किसके समय हुई थी, लॉर्ड कैनिंग के समय हुई थी। इसी ने व्यपगत के सिद्धांत यानी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था, जिसके तहत राज्यों को अधिकृत किया जाता था, ब्रिटिश अपने राज्य में अधिकांश राज्यों को सम्मिलित कर देते थे, उसको समाप्त किया गया था, ठीक है। तो लिखो व्यपगत का सिद्धांत समाप्त, डॉक्ट्राइन थ्योरी, ठीक है, व्यपगत सिद्धांत समाप्त किया गया था, जिसको कौन लाया था, डलहौजी लाया था। और अंतिम पॉइंट इसके बारे में लिखना है, इसने पोर्टफोलियो प्रणाली लागू की थी, यानी जो मंत्रियों को विभाग वगैरह होते हैं, पहले गवर्नर सारा काम देता था, उसके बाद गवर्नर की जो काउंसिल में उसके सदस्य थे उन लोगों को दे दिया गया, आप गृह देखोगे, आप लोक निर्माण देखोगे, इस प्रकार की पोर्टफोलियो प्रणाली, ठीक है। तो पोर्ट पोर्टफोलियो प्रणाली शुरू, ये इंपोर्टेंट कर देना, ये इंपोर्टेंट रहता है, ठीक है। पोर्टफोलियो प्रणाली शुरू करने वाले गवर्नर का नाम पूछता है, तो आपको इसके अंदर के पॉइंट याद रखने ही खुद ही अपने आप में धीरे धीरे बन जाता है, ठीक है। इसके बाद जो छोटे मोटे आए थे वो नहीं देखना हमने, सीधे हम देखेंगे लॉर्ड लॉरेंस। क्या देखेंगे, लॉर्ड, इसके बारे में कम फैक्ट है तो इतनी बड़ी लाइन मत डालना कॉपी में। लॉर्ड लॉरेंस है, ठीक है। लॉर्ड लॉरेंस जो नेक्स्ट गवर्नर आता है उसके बारे में एक बहुत फेमस क्वेश्चन है, उसको बोलते हैं निष्क्रियता का सिद्धांत, यानी आ, मतलब अपने आप में इसमें हुआ क्या था मैं आपको बताता हूँ। अंग्रेज जो थे अफगान से बहुत परेशान थे, यानी अफगानियों के साथ अफगानिस्तान जो युद्ध होता था, अफगान प्रथम अफगान युद्ध में मैंने पढ़ाया था, अंग्रेज अफगानियों ने इनके नाक पे दम किया हुआ था, किसके? अंग्रेजों के। और अंग्रेजों की जो छवि है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे खराब हो रही थी, क्योंकि अफगानी जो थे, अफगानिस्तान जो था, इनको बहुत परेशान कर रहा था। तो जब ये गवर्नर बना, इसने क्या किया, अफगानिस्तान के मामले में हस्तक्षेप नहीं किया, यानी उस मैटर पर घुसा ही नहीं। उसको बोलते हैं शानदार निष्क्रियता का सिद्धांत, यानी बहुत ही चालाकी से इसने अफगानिस्तान के क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं किया। तो लिखो इसने अफगानिस्तान के मामले में, ए एफ जी लिख दिया मैंने, ठीक है, आप पूरा लिखना, के मामले में, अफगानिस्तान के मामले में अहस्तक्षेप यानी इंटरफेयर नहीं किया, ठीक है, अहस्तक्षेप। तो इसी सिद्धांत को बोलते हैं शानदार निष्क्रियता का सिद्धांत। क्या बोलोगे इसको? शानदार निष्क्रियता बोलोगे इसको, ठीक है, शानदार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछता है निष्क्रियता। तो अगर ये पूछता है किसने अफगानिस्तान के मामले में हस्तक्षेप नीति अपनाई जिसे शानदार निष्क्रियता कहा जाता है, लॉर्ड लॉरेंस, उसका नाम आप लोगों ने बताना है, ठीक है। इसके समय में भारत और ब्रिटेन के बीच 1865 में समुद्री टेलीग्राफ सेवा शुरू हुई थी। समुद्री टेलीग्राफ सेवा किसके बीच? भारत प्लस इंग्लैंड, मतलब ब्रिटेन, यानी इंडिया प्लस ब्रिटेन कर दो, इंडिया प्लस ब्रिटेन के बीच समुद्र के माध्यम से टेलीग्राफ सेवा शुरू हुई थी। इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद जो आता है अपने आप में लॉर्ड मेयो आता है। कौन लिखोगे? लॉर्ड मेयो। इसके बारे में दो ही फैक्ट आप याद रखने। इसने अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की थी। किसने की थी? लॉर्ड मेयो ने। आप इसको नोट करना, अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना करने वाला यही था। साथ ही साथ इसने प्रथम जनगणना जो भारत में हुई थी इसी के समय हुई थी। तो लिखो प्रथम सेंसस, ठीक है, प्रथम जनगणना भारत में 1872 में हुई थी। ये नियमित नहीं थी, ये सिर्फ एक प्रकार का डेमो आप लोग समझिए, जबकि नियमित हर 10 साल वाली जो जनगणना होती है वो रिपन के समय में हुई थी, अभी बताता हूं। तो प्रथम जनगणना पूछता है ये। दूसरा, इसने क्या किया, अजमेर में मेयो कॉलेज, अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना इसी के द्वारा की गई थी। और ये जो अजमेर में मेयो कॉलेज बना था वो बना था 1872 में, इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है, 1872। बाद में एक अफगान ने इसकी हत्या कर दी थी। तो भारत में किसकी हत्या की गई थी ये भी पूछता है, ठीक है, लिखो इसकी हत्या कर दी गई थी, इसकी हत्या यानी किस गवर्नर की भारत में हत्या की गई पूछता है, इसको स्टार लगा देना। तो वो कौन था? लॉर्ड मेयो था, ठीक है, इसकी हत्या कर दी गई थी भारत में ही, तो इसको ध्यान रखना है, इसको किसकी हत्या की गई थी, वो लॉर्ड मेयो था। इसके बाद एक छोटा सा नाम आता है, उसका नाम है लॉर्ड नॉर्थब्रुक।
लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक, इसके बारे में भी आपको ज्यादा ध्यान नहीं रखना है। इसके समय में सिर्फ ये याद रखना है कि इसके समय में कूका विद्रोह हुआ था, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं, कूका विद्रोह। और ये कूका विद्रोह कब हुआ था? 1872 में। कहाँ हुआ था? पंजाब में। सब मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है, पिछले क्लास में फैक्ट वाले में कूका विद्रोह हुआ था इसके समय में, आपने इतना ही याद रखना है। अब आता है जो थोड़ा सा इंपोर्टेंट आपका हो सकता है, उसका नाम है लॉर्ड लिटन। क्या लिखोगे? लॉर्ड लिटन लिखोगे आप लोग। इसके बारे में थोड़ा सा फैक्ट अपने आप में पेपर में पूछता है, ठीक है, लॉर्ड लिटन याद रखना, लॉर्ड लिटन। इसके बारे में आपको क्या क्या फैक्ट याद रखने हैं, देखो सबसे पहले इसको ओवन मेरेडिथ के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? ओवन मेरिडिथ। ओवन मेरिडिथ के नाम से किसको जाना जाता था? लॉर्ड लिटन को, क्योंकि ये अच्छा खासा साहित्यकार, निबंधक वगैरह था, इसको ओवन मेरिडिथ भी कहते थे। इसके समय में एक दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था 1 जनवरी 1877 को, ये इंपॉर्टेंट है, 1 जनवरी 1877 को इसी के समय में दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था। दिल्ली में एक विशाल दरबार लगा था, उसका आयोजन किया गया था, जिसमें ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को केसर हिंद की उपाधि दी गई थी। मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें नीचे लिखो महारानी विक्टोरिया को, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि अब ये किसके समय हुआ था नहीं पूछेगा, वो यहां से क्वेश्चन करेगा। महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी, ठीक है, केसर ए हिंद की उपाधि यानी भारत की साम्राज्ञी केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी। ये आप लोगों ने इंपोर्टेंट करना है इस वाले फैक्ट को, ये वाला फैक्ट, ठीक है, नीचे इसी के समय हुआ था। साथ ही साथ 1878 में आर्म्स एक्ट लेके आया, जिसके माध्यम से हथियार वगैरह, राइफल वगैरह रखने के लिए आपको लाइसेंस चाहिए होगा, ठीक है। 1878 का आर्म्स एक्ट यानी हथियार वगैरह रखने के लिए आपको लाइसेंस की जरूरत होगी, यही लेके आया था। साथ ही साथ एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, 1878 में इसके द्वारा वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लाया गया। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट यानी जो भी अखबार, जो भी मीडिया ब्रिटिश सरकार के खिलाफ कुछ लिखेगी उस पर केस करके उसको बंद कर दिया जाता था, उसकी संपत्ति वगैरह जब्त ली जाती थी। तो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट इसी के द्वारा लाया गया था 1878 में। एक खास न्यूज़पेपर था, उसका नाम था सोम प्रकाश, उसी को इसने मद्देनजर रखते हुए लेके आया था, ठीक है। ये हो गया आर्म्स एक्ट। साथ ही साथ 1878 में एक शस्त्र एक्ट भी लेके आया, वो भी लिख लो। 1878 में शस्त्र एक्ट या आर्म्स एक्ट जो भी है, हथियार, ठीक है, वेपन, शस्त्र एक्ट, यही लेके आया। सिविल सर्विसेज की उम्र यानी प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने की उम्र 19 से घटाकर इसने क्या कर दी, 21 से घटाकर 19 वर्ष कर दी, जिसको बाद में बढ़ा दिया गया। तो लिखो सिविल सेवा की एज, सिविल सर्विस की एज क्या कर दी थी इसने, उन्नीस, इक्कीस से घटा के उन्नीस, एज क्या कर दी थी इक्कीस से अठारह वर्ष, यानी इक्कीस वर्ष से मतलब अपने आप में उन्नीस वर्ष करना, अठारह वर्ष नहीं, इक्कीस से उन्नीस वर्ष की। ये वाला नहीं पूछेगा, जिसने बढ़ाई उसका पूछेगा। ये हो गया अपने आप में लिटन। लिटन के बाद आता है लॉर्ड रिपन। रिपन के बारे में क्या क्या क्वेश्चन आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में, लॉर्ड रिपन भी है। सबसे पहले लॉर्ड रिपन के बारे में जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा, उसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया। तो लिखो, पहला पॉइंट लिखोगे उसके बारे में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त, यानी जो वो प्रेस पे एक्ट लगाया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट समाप्त लिख देना यहाँ पे, ठीक है। कौन, किसने किया समाप्त, वो अपने आप में किया रिपन ने। और ये रिपन ने कब समाप्त किया, अठारह सौ बयासी में, जैसे सत्ता पे आया, इस मतलब गवर्नर बना, इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। इसने सिविल सर्विसेज की एज, सिविल सर्विसेज में जो एज होती है उसको 19 से क्या कर दिया, 21 वर्ष कर दिया, इसने बढ़ा दी, ठीक है। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन पूछता है। और सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट, स्थानीय स्वशासन का इसको पिता कहते हैं, यानी लोकल सेल्फ गवर्नेंस जो होता है, गवर्नमेंट, स्थानीय स्वशासन, ठीक है। यानी इसका मतलब क्या है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है भारत में। इसने जो नगर पालिका वगैरह में जो सबसे पहले उनको अधिकार दिए गए थे, इसी के समय में हुआ था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, स्थानीय स्वशासन का जनक हुआ था। इसके समय नियमित जनगणना हुई थी भारत में, सबसे पहली बार नियमित जनगणना, ठीक है। जबकि मेयो के टाइम तो नॉर्मल हुई थी, नियमित मतलब कंटिन्यू, अब हर दस साल में होगी, इसी के समय हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। नियमित जनगणना किसके समय हुई पूछते हैं तो आपका लॉर्ड रिपन हो जाएगा उसका आंसर, ठीक है। अठारह सौ इक्यासी में ही इसने प्रथम कारखाना अधिनियम लाया, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये भी, जिसमें काम कितने घंटे होगा इंडस्ट्री में, किस एज के वर्ग के लोग करेंगे, वही था इसमें। प्रथम कारखाना एक्ट किसके द्वारा लाया गया पूछता है तो वो भी अपने आप में रिपन के द्वारा लाया गया था। एक मोस्ट इंपोर्टेंट इसके समय में इल्बर्ट बिल विवाद, मैं लास्ट टाइम बता चुका हूं आपको, इल्बर्ट बिल विवाद, बिल विवाद इसी के समय का है वो 1883 का, अठारह सौ तिरासी का। इसमें क्या था, जो भारतीय मतलब न्यायालय में न्यायाधीश होंगे उनको ये हक दिया जा रहा था कि वो ब्रिटिश के मामले की सुनवाई कर सकें, लेकिन ब्रिटेन में और भारत में ब्रिटिश द्वारा इसका बहुत कड़ा विरोध किया गया, तो उसी को बोला जाता है इल्बर्ट बिल विवाद, जिसको इसने वापस ले लिया था 1883 में। इसने प्राथमिक शिक्षा के लिए एक हंटर आयोग बनाया। हंटर आयोग कब बनाओ, 1882 में। किसके लिए था ये, प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा हेतु क्या था अपने आप पे हंटर आयोग का इसने गठन किया, ठीक है। इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है लॉर्ड डफरिन आता है। कौन आता है, लॉर्ड डफरिन।
लॉर्ड डफरिन लिखो और इसको जल्द से नोट करो। लॉर्ड डफरिन के बारे में आपको दो ही फैक्ट याद रखने हैं। सबसे पहला फैक्ट है उसके समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, और वो क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस गवर्नर के समय में या वायसराय के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। तो, तो पहला लिखो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसके समय हुई थी अगर पूछता है तो लॉर्ड डफरिन। कब हुई पूछता है तो तुरंत बता देना 28 दिसंबर अठारह को। किसने की? ए ओ ह्यूम ने, एक रिटायर्ड ब्रिटिश अधिकारी थे ए ओ ह्यूम, इनके द्वारा की गई। साथ ही साथ इसके समय की एक घटना और है, इसी के समय जो अपना तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था, यानी अंग्रेज और बर्मा का तीसरा जो युद्ध हुआ था, अंग्रेज का तृतीय, ये इंपॉर्टेंट नहीं है उतना, ठीक है, ये फिर भी मैंने करा दिया, बर्मा युद्ध हुआ था इसके समय, इतना ही आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो बनते हैं भाई साहब लैंसडाउन बनते हैं, जिसके नाम पे आपका पौड़ी के एक शहर का नाम भी है, लैंसडाउन, लॉर्ड लैंसडाउन जिसको कहते हैं, ठीक है। इसके समय भारत और अफगानिस्तान के बीच डूरंड रेखा का निर्धारण किया गया। डूरंड रेखा का निर्धारण कब, कहां? इंडिया प्लस अफगानिस्तान के बीच, क्योंकि पहले पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा था, पूरा एक था, तो भारत और अफगानिस्तान दो देश अलग होते थे, लेकिन जब से पाकिस्तान अलग देश बना अब ये डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच नहीं रही, ठीक है। तो लॉर्ड लैंसडाउन के भी समय में डूरंड रेखा का निर्धारण किया गया, जबकि अठारह सौ इक्यानवे में दूसरा कारखाना एक्ट लाया गया, जो अभी पहला लाया गया था रिपन के समय, तो इसके समय में दूसरा कारखाना एक्ट यानी इंडस्ट्रियल जो एक्ट होता है इंडस्ट्री में काम करने वालों के लिए, इसके समय पे ही आया गया था, ठीक है। नेक्स्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है लॉर्ड कर्जन। क्या लिखोगे? लॉर्ड कर्जन, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, इसके बारे में क्वेश्चन आता है। लॉर्ड कर्जन के बारे में पहला देखो, इसने 1901 में एक सिंचाई आयोग की स्थापना, 1902 में पुलिस आयोग की स्थापना की। तो लिखो 1901 किसकी स्थापना, एक सिंचाई आयोग, ये ध्यान रखना है आपने। 1902 में एक पुलिस आयोग की स्थापना की थी। जो सिंचाई सिंचाई आयोग था, मानक्रिफ को उसका प्रमुख बनाया गया, जबकि पुलिस आयोग में एंड्रयूज फ्रेजर को बनाया गया, ठीक है। तो लिखो मानक्रिफ इस समय था, जबकि इसमें एंड्रयूज एंड्रयू फ्रेजर एंड्रयूज फ्रेजर की अध्यक्षता में इसको बनाया गया था, ठीक है। साथ ही साथ इसके समय में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आया था, मोस्ट इंपोर्टेंट करना इस पॉइंट को, इस वाले को, भारतीय विश्वविद्यालय, भारतीय विश्वविद्यालय एक्ट इसी के समय पे लाया गया था, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट करना। भारत में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना यानी आर्कियोलॉजिकल की स्थापना जो हुई आर्कियोलॉजी की, इसी के समय में हुई, तो ये पॉइंट भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट करना, कब हुई थी और किसके समय में हुई थी। भारतीय पुरातत्व का पिता भी कहा जाता है इसको, ठीक है। इसी के समय में हुई थी 1904 में। और बंगाल का विभाजन मैं आपको पढ़ा चुका हूं, इसी के समय में हुआ था वो। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी? 1904 में। साथ ही साथ बंगाल का जो विभाजन हुआ था 1905 में, इसी के समय हुआ था। तो लिखो बंगाल विभाजन, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूं कि बंगाल विभाजन कब हुआ था, 1905 में बंगाल को दो भागों में क्या कर दिया गया था, डिवाइड कर दिया गया था। इसके बाद जो आते हैं वो आते हैं लॉर्ड मिंटो सेकंड। एक मिंटो पहले पढ़ा था मैंने, एक अब आता है लॉर्ड मिंटो सेकंड, ठीक है। लॉर्ड मिंटो सेकंड के बारे में जो फैक्ट आपने याद रखने हैं, उसके समय में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1906 में। क्या लिखोगे? 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना ढाका में की गई थी। मैं आपको पहले बताया हूं इसको, मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी और कहाँ हुई थी? ढाका, बांग्लादेश में। किसने की थी? आगा खां और सलीमुल्ला खां। आगा खां प्लस सलीमुल्ला खां, मैं अच्छे से इसको समझाया था, ठीक है। मुस्लिम लीग की आगा खां प्लस सलीमुल्ला खां की स्थापना, इसकी स्थापना की थी। सलीम उल्ला खां ने इसकी स्थापना की थी मुस्लिम लीग की, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखो इसके बारे में। दूसरा पॉइंट है 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन सूरत में। तो लिखो 1917 सेवन इंडियन नेशनल कांग्रेस, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन, जिसको क्या बोला जाता है फेमस रूप से, सूरत विभाजन। क्या बोला जाता है इसको? सूरत विभाजन बोला जाता है, ठीक है। ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि, कि सूरत विभाजन कब हुआ था। और अगला जो पॉइंट आता है इसके समय मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 आया था। क्या लिखोगे? मार्ले मिंटो सुधार एक्ट कब लाया गया था? 1909 में, जिसमें से पृथक निर्वाचन प्रणाली को स्वीकार किया था मुस्लिमों के लिए। इसको बोलते हैं पृथक निर्वाचन प्रणाली, इसमें क्या की गई थी? स्वीकार। किसके लिए? मुस्लिमों के लिए। ये भी मैंने आपको बताया है, ठीक है। लॉर्ड मिंटो सेकंड के बाद जो आता है वो आता है लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। क्या लिखोगे? लॉर्ड हार्डिंग सेकंड। एक पहले आया था ना Lord Hardinge, Lord Hardinge second, ठीक है। लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के बारे में भी आपने कुछ फैक्ट देखने हैं, उसमें से एक आध इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताता हूं, वो देखिए क्या क्या है। पहला फैक्ट जो इसके बारे में, इसके समय में बंगाल के विभाजन को रद्द किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट, बंगाल विभाजन रद्द किया गया था, ठीक है। और ये कब किया गया था? 1911 में इसके विभाजन को रद्द कर दिया गया था। सेकंड पॉइंट, इसके समय में एक जॉर्ज प्रथम था जो भारत आया था, जॉर्ज पंचम, ये भी पेपर में पूछता है, भारत आया और इसके लिए इन्होंने क्या किया, दिल्ली दरबार का आयोजन किया। उसके स्वागत के लिए क्या किया था, दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया गया था, ठीक है। दिल्ली दरबार का क्या किया था आयोजन, दिल्ली दरबार का आयोजन। और ये कब हुआ था? दिल्ली दरबार का 1911 में ही हुआ था, दिसंबर 1911 में, ठीक है। दिल्ली दरबार का आयोजन दिसंबर 1911 में। साथ ही साथ भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली को बनाया गया था। दिल्ली को भारत की राजधानी, भारत की राजधानी जो बनाया गया था इसी के समय बनाया गया था। ये फैक्ट भी आप लोगों से पूछते हैं। और ये बनाया गया था 1912 में, क्योंकि 1911 में इसकी क्या हुई थी, घोषणा हुई थी। और ये थोड़ा सा कंफ्यूज होता है पेपर में, एक बार आया भी था, लोक सेवा आयोग ने पूछा था, उसने भी 1912 आंसर दिया था। ल्यूसेंट 1912 देता है, कई किताबों में 1912, कई किताबों 1911, लेकिन जहां तक मैं समझता हूं 1911 में घोषणा हुई थी और 1912 में इसको शिफ्ट किया गया था, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध इसी के समय में शुरू हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध किसके समय में हुआ था? लॉर्ड हार्डिंग के समय में ही शुरू हुआ था। और अंतिम जो इसके बारे में फैक्ट आता है वो आता है, इस पे बॉम्ब फेंका गया था 23 दिसंबर 1912 में बॉम्ब फेंका गया था। लिखो, इस पे बॉम्ब फेंकने की कोशिश की गई थी लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय पे। मैं आपको बता चुका हूं कौन कौन थे पहले, ठीक है। ये था आपका लॉर्ड हार्डिंग सेकंड। इसके बाद अगला देखिए आता है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ठीक है। इनके बारे में हमने देखना है क्या क्या हुआ था। पहला पॉइंट लिखो, लखनऊ समझौता। अब ये नहीं पूछने वाला कि आपने लखनऊ समझौता किसके समय हुआ था, आपको इसके अंदर के फैक्ट पूछने वाला हो, इनके अंदर के। तो सीधे सीधे पूछेगा लखनऊ समझौता का हुआ था 1916 में, किसके बीच हुआ था? Indian National Congress plus Muslim League के बीच, ठीक है। तो किसके बीच हो गया? इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच हुआ था। दूसरा, इसके समय में पूना महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। पूना महिला विश्वविद्यालय, महिला विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय की इसी के समय में क्या हुई थी स्थापना, 1916 में। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट, इसके समय में सैडलर आयोग बना था जो कि शिक्षा के लिए था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सैडलर आयोग का संबंध पूछता है आपसे, सैडलर आयोग ये किस चीज से था? शिक्षा से संबंधित था। 1917 में बना था, जो जिसका संबंध था एजुकेशन, यानी शिक्षा के लिए संबंधित था ये सैडलर आयोग, ठीक है। अगला 1919 का रॉलेट एक्ट इसी के समय पारित हुआ था। 1919 का रोलेट एक्ट इसी के समय पारित हुआ था। इसी के विरोध में एक जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसमें क्या हुआ था, दो नेता थे वहां के, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। दो नेता थे, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल सिंह। उनकी गिरफ्तारी के विरोध में लोग वहां इकट्ठा हुए थे। तो वहां जनरल ओडायर ने क्या घोषणा की थी, गोली चलाने के लिए, मतलब उनने गोली वगैरह चलाई थी। बाद में उनकी हत्या कर दी गई थी 1940 में उधम सिंह द्वारा। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड इसी के टाइम पे हुआ था। दो प्रमुख आंदोलन की शुरुआत इसके समय पे हुई थी, खिलाफत प्लस असहयोग, आंदोलन इसी के समय पे क्या हुए थे, शुरू हुए थे, ठीक है। आंदोलन शुरू लिखो किसके समय में हुए थे, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। चेम्सफोर्ड के बाद अगला आता है लॉर्ड रीडिंग। क्या लिखोगे, लॉर्ड रीडिंग लिखोगे, ठीक है, लॉर्ड रीडिंग। इसके बारे में आपके क्या-क्या फैक्ट हो सकते हैं। पहला, इसके समय में चौरी चौरा नामक घटना हुई थी जिसके कारण असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था। चौरी चौरा घटना इसी के समय में हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसके कारण क्या ले लिया गया था, घटना, असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। इसकी डेट है 5 फरवरी 1922। कहीं आपको 4 फरवरी भी दिखेगा। आपके पास जो बुक है ऑथेंटिक अगर है तो आपको जो डेट आएगी वही करना, वैसे एक ही डेट आती है, ठीक है। चौरी चौरा घटना लिखोगे ये। साथ ही साथ इसके समय में एक स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी, क्योंकि कुछ लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से परेशान होकर, परेशान क्या, उनकी विचारधारा से खुश नहीं थे, तो उनने अलग पार्टी बना दी, स्वराज पार्टी की स्थापना किसके समय में हुई थी अगर पूछता है लॉर्ड रीडिंग किसके समय में हुई, नहीं, नहीं पूछेगा इससे, इससे पूछेगा स्वराज पार्टी की स्थापना ये हुई थी 1923-24 में, दिसंबर लास्ट या जनवरी स्टार्टिंग 24 में, जिसके अंदर दो प्रमुख नेता थे, एक का नाम लिखो C R Das plus Motilal Nehru, M L Nehru, इनके द्वारा बेसिकली इसकी स्थापना की गई थी, आपको मैंने पहले भी बताया, ठीक है, स्वराज पार्टी की स्थापना। एक वेल्स इंग्लैंड में जगह पड़ती है ब्रिटेन में, वहां का प्रिंस आया था भारत, जिसका नाम था प्रिंस ऑफ वेल्स। इनका भारत आगमन इसी के समय में हुआ था, 1921 में इनका भारत आगमन हुआ था, ये भी ध्यान रखना। केरल में मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह 1921 का जो था इन्हीं के समय में हुआ था केरल में, ठीक है। और लास्ट इसके समय में इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी यानी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी, जिसकी नींव 1921 में पड़ी और कंप्लीटली वो Indian communist party, Indian communist party 1921 और जिसको बाद में 1925 से उसका भारत में प्रचार प्रसार कंप्लीट रूप से उसको बनाया गया था, ठीक है। ब्रैकेट में 1925 करना एक ही ऑप्शन आपको देखने को वहां मिलता है। मोपला विद्रोह हो गया, ये हो गया। इसके बाद जो भाई साहब आते हैं उनका नाम था लॉर्ड इरविन। इसके समय की बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, उससे भी क्वेश्चन पूछता है लॉर्ड इरविन। पहला क्वेश्चन आपने लिखना है, इसके समय में साइमन कमीशन का भारत में आगमन हुआ था। कौन आया था भारत में? साइमन कमीशन 1928 में इसी के समय आया था। ये सब पढ़ा पढ़ा है आपको, ठीक है। साइमन कमीशन का क्या हुआ था भारत में आगमन 1928 में, आपको एक पहला पॉइंट याद रखना है। दूसरा, केंद्रीय असेंबली में बम फेंका गया था, पत्र बम, मैं ये भी पढ़ा चुका हूं। केंद्रीय असेंबली में पत्र बम फेंका गया था, ठीक है, 1929। और कौन कौन से? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर दत्त, इनमें दो प्रमुख इनके क्या थे, नेता थे जो पत्र बम फेंकने वाले थे, ठीक है। इसके अलावा एक जतिन दास नामक व्यक्ति था, उसने लाहौर जेल में मतलब क्या किया था, अनशन किया था, जिसकी चौसठ दिनों के बाद मृत्यु हुई थी। जतिन जतिन दास लिखो, जतिन दास की भूख हड़ताल से मृत्यु इसी के समय हुई थी। कहाँ हुई थी ये अपने आप में मतलब जो लाहौर में हुआ था, ठीक है। ये निधन लिख दो, ये हुआ था लाहौर में 1900 है, मतलब लाहौर में हुआ था, लिखो लाहौर जेल में चौसठ दिनों के बाद, ठीक है, आफ्टर 64 डेज, चौसठ दिन के बाद इसकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी भूख हड़ताल के कारण। अगला जो आपने इसके बारे में लिखना है वो हुआ था प्रमुख कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, इंडियन नेशनल कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है लाहौर अधिवेशन के बारे में फैक्ट है, ठीक है। ऊपर का नहीं पूछता, वो यहाँ से क्वेश्चन पूछता है अंदर के। और ये लाहौर अधिवेशन का हुआ था 1929 में। कौन इसका, इसमें क्या मांग की थी, पूर्ण स्वराज। पहले बता चुका हूँ, बहुत बार आता है क्वेश्चन, पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में हुई थी और इसके अध्यक्ष कौन थे, जे, जे एल नेहरू। अध्यक्ष कौन थे इसके, जे एल नेहरू साहब, यानी जवाहरलाल नेहरू जी इसके क्या थे, अध्यक्ष थे। अभी आपको ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके समय में पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने की थी 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा। अब आगे हम स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे, स्वतंत्रता दिवस की मनाने की घोषणा, मनाने की घोषणा किसके समय में हुई थी, इसी के समय में थी, इरविन के। और ये कब हुई थी ये पूछेगा, ठीक है। तीन प्रमुख घटनाएं आप सब लोग जानते हैं, एक को दांडी मार्च लिखोगे, एक सविनय अवज्ञा आंदोलन लिखोगे, एक गांधी इरविन समझौता लिखोगे। एक नया क्वेश्चन दिखता ही है इसमें। पहला दांडी मार्च यात्रा इसी के समय में हुई थी 12 मार्च 1930 से। जब ये तट पे पहुंचे थे वहां समुद्र समुद्र नमक बनाने के कानून का इनने मतलब अवहेलना की थी, उसको बोलते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। और ये घटना है आपकी 6 अप्रैल 1930 की। तीसरा गांधी और इरविन समझौता, सब पढ़ा चुका हूं, ठीक है। गांधी इरविन समझौता जो हुआ था अपने आप में कहीं 4 मार्च भी लिखा होगा, 5 मार्च 1931 ही ज्यादा जगह दिखता है। तो गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। साथ ही साथ प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन, यानी राउंड टेबल जो समिट था ब्रिटेन में भारतीयों के साथ बात करने के लिए, प्रथम गोलमेज सम्मेलन भी इसी के समय में हुआ था, ठीक है। ये था अपने आप में इरविन के बारे में। इरविन के बाद आता है लॉर्ड वेलिंगटन। क्या लिखोगे, लॉर्ड वेलिंगटन।
लॉर्ड वेलिंगटन, ठीक है। अब लॉर्ड वेलिंगटन के बारे में एक तो दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था, राउंड टेबल समिट ब्रिटेन में, और पहला हुआ था 1930 में, ठीक है। गोलमेज सम्मेलन पहला जो अभी लिखा है 1930 कर देना, तो इसमें लिखो सेकंड प्लस थर्ड गोलमेज सम्मेलन, यानी राउंड टेबल गोलमेज सम्मेलन इसी के समय में हुआ था। ये हुआ था 1931 और ये हुआ था 1932। अंबेडकर जी ऐसे थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, जबकि गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः इसी के समय शुरू हुआ था जब ब्रिटिश के साथ वार्ता फेल हो गई थी। सविनय अवज्ञा पुनः शुरू, पुनः शुरू वेलिंगटन के समय में ही वो अपने आप में हुआ था, ठीक है। सांप्रदायिक पंचाट लाया गया था जिसको कम्युनल अवार्ड बोलते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। सांप्रदायिक, इंग्लिश में लिख लेना इसको कम्युनल अवार्ड। इसमें क्या था, जो पृथक निर्वाचन था वो एससी यानी जो एससी कैटेगरी है, शेड्यूल्ड कास्ट है, उनके लिए भी ले आए थे। ये सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की गई थी और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये किसने की थी और ये कब आया था, दोनों चीजें पूछता है। 16 अगस्त 1932 की घटना है, 16 अगस्त 1932 की ये घटना है, कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचाट। और ये लाने वाला ब्रिटिश प्रधानमंत्री पूछता है रैमजे मैकडोनल्ड। रैमजे मैकडोनाल्ड की घटना थी ये, मतलब कि लाया गया और इसको रैमजे मैकडोनाल्ड की घोषणा कहते हैं, ठीक है। ये 16 अगस्त 1932 की थी। और इसके बाद जब महात्मा गांधी ने इसका विरोध किया और उसके बाद जब विरोध होने के बाद गांधी और अंबेडकर के बीच एक समझौता हुआ जिसको बोलते हैं पूना समझौता। ये हुआ था अपने आप में 24 सितंबर 1932 को, यरवदा जेल में उस टाइम थे। तो 24 सितंबर 1932 को अपने आप में कौन सा समझौता होता है, पूना समझौता होता है। आप लोगों को ये भी क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। साथ ही साथ भारत शासन अधिनियम 1935 इसी के समय में लाया गया था। भारत शासन एक्ट 1935 भी इसी के समय में लाया गया था। इतना आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। लास्ट के दो बचे हैं, एक आप लिख लीजिए लिन लिथगो, क्या लिखोगे, लॉर्ड लिन लिथगो, ठीक है, Lord Linlithgow. Lord Linlithgow के बारे में जो अपने आप में फैक्ट है, हम कुछ फैक्ट देखते हैं, हम क्या क्या हैं। एक फैक्ट आपको इसके बारे में लिखना है कि पहली बार चुनाव इसी के समय में हुए थे। पहली बार चुनाव यानी पहली बार प्रांतीय चुनाव, पहली बार प्रांतीय चुनाव हुए थे। कितने में हुए थे पहले बताया था, ग्यारह प्रांत में, ठीक है। कांग्रेस ने कितनी जगह सरकार बनाई, आठ प्रांत सरकार। किसकी बनी आठ प्रांतों में सरकार, कांग्रेस की, ठीक है, कांग्रेस के आठ प्रांतों में सरकार बनी। और छह प्रांत में कांग्रेस को क्या मिला था, बहुमत, यानी वो मेजोरिटी। छह प्रांत में कांग्रेस को मिली थी बहुमत। ये भी आप लोगों ने क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है, पहली बार चुनाव। इसके बाद जो अगला फैक्ट आता है इसके बारे में, इसके समय में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था। लिखो सेकेंड यानी द्वितीय विश्व युद्ध, वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था 1 सितंबर 1939 से। सेकेंड वर्ल्ड वॉर इसी के समय में शुरू हुआ था, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने 1939, 1 मई लिख देना साथ में, ठीक है, 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस, एस सी बोस के द्वारा किसकी स्थापना की गई थी? अपने आप में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को, ठीक है। पहली बार पाकिस्तान की मांग की गई थी इसी के समय, पहली बार लाहौर में पृथक पाकिस्तान की मांग, पृथक पाकिस्तान की मांग की गई थी, और वो कब हुई थी? 1940 में की गई थी पृथक पाकिस्तान की मांग, वो इसी के समय किया गया था, ठीक है। अगस्त प्रस्ताव, क्रिप्स मिशन और भारत छोड़ो आंदोलन भी इसी के समय आए थे। तो लिखो, एक तो इसके समय में आया था अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव ये था 1940 का। क्रिप्स मिशन भारत लिखो, क्रिप्स मिशन भारत आया था, ये आया था 1942 में, सब इसी के समय आया था, ठीक है। तीसरा लिखो भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत 9 अगस्त 1942 से, ठीक है। ये सब के सब आपको याद रखना है, भारत छोड़ो आंदोलन, अगस्त प्रस्ताव और क्रिप्स मिशन सब इसी के समय की घटनाएं हैं, ठीक है। लास्ट के दो बचते हैं, एक लिख लो लॉर्ड वेवेल, क्या लिखोगे? लास्ट के दो लॉर्ड वेवेल लिखना है आपने। लॉर्ड वेवेल के बारे में जो फैक्ट है वो देखिए, लॉर्ड वेवेल, ठीक है। इसके समय में एक शिमला समझौता हुआ था 1945 में, शिमला समझौता लिखो, शिमला समझौता, ये पूछता है आपसे तो 1945 में शिमला समझौता हुआ था, एक ही याद रखना है। दूसरा लिखना है कैबिनेट मिशन का भारत आगमन, क्या लिखोगे? कैबिनेट मिशन का भारत आगमन। और कैबिनेट मिशन के बारे में पूरा बता चुका हूं आपको बहुत बार, ठीक है, कौन अध्यक्ष था, कौन क्या, कैबिनेट मिशन का क्या हुआ था, भारत आगमन 1946 में। और ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली के द्वारा यह भी घोषणा की गई थी हम भारत की सत्ता को अब भारत को देंगे, ठीक है ये। और लास्ट आता आपका लॉर्ड माउंटबेटन, क्या लिखोगे? लॉर्ड माउंटबेटन, इसने क्या किया था, इसके बारे में जो फैक्ट आते हैं, पहला फैक्ट लिखो, 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना लाई गई थी, इसकी डेट भी याद रखनी है आपने, ठीक है। 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना, और इसी के तहत भारत का क्या हुआ था, विभाजन। लिखो भारत विभाजन योजना भी बोलते हैं इसको। भारत का विभाजन करके भारत और पाकिस्तान में इसका विभाजन हो गया, ठीक है। भारत विभाजन योजना कब लाई गई थी, माउंटबेटन योजना? 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय स्वतंत्रता विधेयक ब्रिटिश संसद में लाया गया था। ये डेट सहित याद रखना है, 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस भारतीय स्वतंत्रता विधेयक, यानी भारत के लिए जो स्वतंत्रता का बिल है ब्रिटिश संसद में लाया गया था। भारतीय स्वतंत्रता विधेयक लाया गया, ठीक है। और ये जो हुआ अपने आप में लाया गया और ये अपने आप में पास हुआ 18 जुलाई को। ये कब हुआ पास? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। और भारत, भारत स्वतंत्र हुआ, स्वतंत्रता का मिली 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्रता मिली। ये था लॉर्ड माउंटबेटन, और यही इसी को स्वतंत्र भारत का पहला वायसराय या गवर्नर भी कहा गया, क्योंकि भारत स्वतंत्र हो गया उसी के बाद। फिर अंतिम आता है एक दो साल के लिए सी राजगोपालाचारी। तो लास्ट पॉइंट लिखो, सी राजगोपालाचारी, ठीक है, यानी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी स्वतंत्र भारत का प्रथम व अंतिम, पूरा लिखना, स्वतंत्र भारत का प्रथम व अंतिम गवर्नर, स्वतंत्र भारत का प्रथम व अंतिम गवर्नर जो कि भारतीय था। साथ में पूरा लिखना, स्वतंत्र भारत का प्रथम व अंतिम भारतीय गवर्नर लिखना है, ठीक है। स्वतंत्र भारत का प्रथम व अंतिम भारतीय गवर्नर, एकमात्र बना जो भारतीय था वो यही था। इसके बाद राष्ट्रपति पद आ गया, जबकि ये स्वतंत्र भारत का प्रथम होगा, ठीक है, क्योंकि ये ब्रिटिश था। स्वतंत्र भारत का प्रथम, और भारतीय पूछेगा तो राजगोपालाचारी। ये था आपका टोटल modern history का फैक्चुअल पोर्शन, एनसीईआरटी बेस्ड। आज आपकी modern history एंड हो चुकी है। modern history की वीडियो आपके एग्जाम तक अब नहीं आएगी, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, अगले सेशन में। अपना ध्यान रखिए। Thank you.